नमस्कार दोस्तों, मैं रत्नेश सर आप सभी का Study91 में स्वागत करता हूं। और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, जहां भी होंगे मस्त होंगे। दोस्तों आज बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूं। जैसा कि आप जानते हैं, इस टॉपिक से दोस्तों हमेशा आपके एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन जरूर आते हैं, चाहे वो टेट का एग्जाम हो या सुपर टेट का एग्जाम हो या सी टेट का एग्जाम। दोस्तों क्योंकि आज आपके टॉपिक का नाम है आदर्शवाद। दोस्तों आदर्शवाद के बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों। तो दोस्तों आदर्शवाद आखिर होता क्या है, इसके समर्थक कौन-कौन थे, उन्होंने क्या-क्या थॉट्स अपनी प्रेजेंट की, इनके बारे में दोस्तों चर्चा होगी। बहुत ही धमाकेदार और मज़ेदार सेशन होने वाला है इस बार, इसलिए दोस्तों एक बार लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं अपना सेशन। दोस्तों <clears throat> ये Study91 में दोस्तों आपका वीडियो का बैच प्रारंभ हो चुका है, बहुत ही शानदार बैच है, आप सभी ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। आइए दोस्तों <clears throat> नेक्स्ट चलते हैं आदर्शवाद। आदर्शवाद के बारे में दोस्तों थोड़ी सी चर्चा होती है कि आखिर आदर्शवाद होता क्या है दोस्तों। तो दोस्तों आदर्शवाद की बात की जाए तो समाज में व्याप्त विचारधाराओं का पाठ्यक्रम विकास पर व्यापक प्रभाव पड़ता है। समाज के व्याप्त में जो विचारधाराएं होती हैं दोस्तों, वो पाठ्यक्रम के विकास पर उसका क्या होता है, व्यापक प्रभाव पड़ता है। विभिन्न प्रकार की विचारधाराओं के आधार पर ही पाठ्यक्रम का स्वरूप निर्धारित होता है। पाठ्यक्रम में प्रभावी विभिन्न वैचारिक कारकों का संक्षिप्त रेखांकित क्या होता है, निम्नवत है दोस्तों। तो दोस्तों जो हमारा पाठ्यक्रम होता है, जो हमारा सिलेबस होता है, उस पर समाज में व्याप्त जो विचारधाराएं होती हैं उनका दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, बहुत ही ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। उसके बारे में हम लोग जानते हैं कि प्रभावी विभिन्न वैचारिक कारकों का संक्षिप्त रेखांकन जो है निम्नवत है, उसके बारे में आइए जानते हैं क्या है दोस्तों। जो हमारा सामाजिक विचारधारा होती है दोस्तों, जो सामाजिक होती है विचारधारा, वो क्या होती है, मनोवैज्ञानिक होती है। क्या होती है विचारधारा? मनोवैज्ञानिक होती है और पारिवारिक होती है। और क्या होती है दोस्तों, दार्शनिक के अगर अकॉर्डिंग चली जाए तो दार्शनिक के अकॉर्डिंग आदर्शवाद होती है, प्रकृतिवाद होती है और प्रयोजनवाद होती है। जो पाठ्यक्रम होता है दोस्तों, अगर दार्शनिक के अकॉर्डिंग चला जाए अपने, तो वो क्या होती है, वो तीन प्रकार से होती है। एक आदर्शवाद के होती है, एक प्रकृतिवाद होती है और एक प्रयोजनवाद होती है। और सामाजिक रूप से अगर हम देखा जाए दोस्तों तो हमारे मनोवैज्ञानिक विचारधारा होती है और पारिवारिक विचारधारा होती है, ये होती है दोस्तों। तो जो दार्शनिक थे उन्होंने तीन प्रकार से अपने पाठ्यक्रम के आधार पर दोस्तों पाठ्यक्रम को प्रस्तुत किया, जिसमें उन्होंने आदर्शवाद को रखा, प्रकृतिवाद को रखा और प्रयोजनवाद को रखा। आइए जानते हैं क्या होता है आदर्शवाद और क्या होता है प्रकृतिवाद और प्रयोजनवाद। तो दोस्तों आदर्शवाद यानी Idealism, तो दोस्तों आदर्शवाद की बात की जाए अगर, तो दर्शन की प्राचीनतम विचारधाराओं में आदर्शवाद का प्रमुख स्थान है। तो दर्शन था दोस्तों यानी फिलॉसफी, तो दर्शन में प्रमुख स्थान जो था वो किसका था, हमारे आदर्शवाद का था दोस्तों। प्राचीनतम जो विचारधाराएं थी, जो प्रा-, प्राचीन विचारधाराएं थी दोस्तों, उनमें आदर्शवाद का बहुत ही प्रमुख स्थान था।
और आदर्शवाद में विचारों, आदर्शों, मूल्यों, प्रयासों पर अत्यधिक बल देने के कारण इसे विचारवाद या प्रत्ययवाद के नाम से भी संज्ञापित किया जाता है। दोस्तों इसमें बहुत ही अधिक विचार थे, लोगों ने विचार किया, आदर्शों को प्रस्तुत किया, मूल्यों को प्रस्तुत किया, कई प्रयास किए कि पाठ्यक्रम को कितना सरल से सरल बनाया जाए, पाठ्यक्रम को कितना इजी रखा जाए जिससे कि बच्चों को समझ में आ सके आसानी से, सरलतापूर्वक। तो दोस्तों इस विचारधारा, इस विचारवाद को, इस पर कई विचारवाद हुए, कई विचार किए गए, तो इस विचारवाद या प्रत्ययवाद के नाम से भी इसे संज्ञापित किया जाता है या इसे जाना जाता है। किसको? आपके आदर्शवाद को विचारवाद या संप्रत्यय प्रत्ययवाद के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट है दोस्तों, अब आदर्शवाद की बात करें दोस्तों तो आदर्शवाद नाम से ही दोस्तों जो आपकी आंग्ल भाषा है, आंग्ल भाषा यानी Idealism से लिया गया है। किससे लिया गया है? Idealism से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है आइडिया यानी कि विचार, जो कि थॉट्स, जो विचार जो हमारे मस्तिष्क में आते हैं, हमारे दिमाग में आते हैं, वो विचार। और इज्म यानी कि वाद, यानी कि विचारों का वाद, यानी यानी क्या कहलाता है? विचारवाद दोस्तों, यानी कि कहलाता है, जिसे आप आदर्शवाद कहते हैं कि जो हमारे मन में जो थॉट्स होते हैं, जो विचार चलते रहते हैं, उन्हीं का दोस्तों विचार, उसी को क्या कहते हैं हम लोग? विचारवाद कहते हैं, यानी कि आदर्शवाद कहते हैं, जो आइडियाज जो हमारे दिमाग में चलते रहते हैं। तो दोस्तों Idealism शब्द की उत्पत्ति प्लेटो के विचारवादी सिद्धांत से हुई है। दोस्तों कभी पूछा जा सकता है, क्वेश्चन बन सकता है कि आदर्शवाद यानी Idealism शब्द की उत्पत्ति किससे हुई थी, तो आप याद रखिएगा कि प्लेटो की विचारवादी सिद्धांत से हुई थी, जिसका शाब्दिक अर्थ है उस दार्शनिक विचारधारा से है जो कि विचारों को ही केंद्रित तत्व मानता है। क्या मानता है? विचारों का ही केंद्रीय तत्व मानता है, मानते दोस्तों वो विचारों को ही अपना केंद्रित तत्व मानता है कि विचारों के माध्यम से ही बालक सीखता है, उसके मन में जो विचार आते हैं वो उसी प्रकार से कार्य करता है, जिस प्रकार से उसकी सोच होती है उसी प्रकार से वो कार्य करने में अग्रसर होता है, बढ़ता है कि हाँ अगर ये थॉट I यार मुझे ये कार्य करना चाहिए, तो वो उसी काम को करने में आगे बढ़ता है, अग्रसर होता है। तो यानी केंद्र माना उन्होंने, क्या किया, विचारों को ही केंद्रीय तत्व माना किसी भी कार्य करने के को करने के लिए कि हमें अगर मेरे मन में विचार आए यार मुझे आईएएस बनना है, तो हाँ मुझे आईएएस बनना है, आईएएस बनने के लिए मुझे क्या क्या करने हैं, क्या क्या प्रयास करना है, क्या क्या पढ़ना है, तो वो चीज़ें मेरे दिमाग में आएंगी, धीरे धीरे मैं सोचूंगा, उसके बारे में खोज करूंगा, रिसर्च करूंगा और फिर उसमें आगे बढ़ूंगा। पर पहले मेरे मन में ये विचार आना चाहिए कि हाँ मुझे आईएएस बनना है, मुझे कुछ बनना है, मुझे इस बार सीटेट निकालना है, मुझे सीटेट टेट निकालना है, सुपर टेट निकालना है, मुझे इस बार शिक्षक बनना है। तो वो थॉट जब आपके मन में आएगा तो आप उसको करने के लिए क्या करेंगे, प्रयास करेंगे। पहले विचार आना बहुत ही आवश्यक है, तो ये चीज़ है। नेक्स्ट है दोस्तों, ये आपकी Study91 में कुछ पुस्तकें हैं दोस्तों, वीडियो पेट और आर ओ आर ओ की, जो कि फ्री डिलीवरी है दोस्तों, आप कहीं भी मंगा सकते हैं, कोई उसका चार्ज नहीं लगेगा।
नेक्स्ट दोस्तों, जे एस रॉस ने क्या दोस्तों अपनी राय प्रस्तुत की। जे एस रॉस के अनुसार आदर्शवादी दर्शन के बहुत से विविध रूप हैं। उन्होंने क्या बताया कि जो आदर्शवाद है उसके बहुत सारे विभिन्न रूप हैं, परंतु सबका आधारभूत तत्व यही है कि संसार के उत्पादन का कारण मन और आत्मा है। जो संसार में उत्पादन है उसका कारण क्या है? मन और आत्मा है, तथा आध्यात्मिक स्वरूप वास्तविक स्वरूप है। आध्यात्मिक स्वरूप ही इन्होंने क्या माना? वास्तविक स्वरूप माना। आइए आपके हेडरसन ने क्या कहा? हेडरसन के अनुसार आदर्शवाद मनुष्य के आध्यात्मिक पक्ष पर बल देता है। क्या कहा उन्होंने कि मनुष्य जो है वो आध्यात्मिक पक्ष पर बल देता है कि हाँ भाई वही सबसे श्रेष्ठ है, आध्यात्मिक ही व्यक्ति आध्यात्मिक ही सबसे श्रेष्ठ है, उस पर ही ज़्यादा बल दिया, क्योंकि आध्यात्मिक मूल्य मनुष्य जीवन के अत्यंत महत्वपूर्ण पहलू है। यानी कि जो आध्यात्मिकता के मूल्य है दोस्तों वो मनुष्य के लिए श्रेष्ठ है। मनुष्य को आध्यात्मिकता बहुत ही ज़्यादा प्रिय लगती है, तो इसलिए दोस्तों जीवन के अत्यंत महत्वपूर्ण पहलू है ये चीज़ है। अब इसके समर्थक क्या थे दोस्तों, याद रखिएगा, ये पूछा जा सकता है कि आदर्शवाद के समर्थक कौन-कौन थे। तो आदर्शवाद के आपके समर्थक थे महात्मा गांधी जी थे आदर्शवाद के समर्थक, दोस्तों सुकरात थे। ये दो महान आत्माएं दोस्तों इनके महान समर्थक थे आदर्शवाद के। आपसे पूछा जा सकता है कि यही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा कि आदर्शवाद के समर्थक कौन-कौन थे। तो अरविंद घोष थे, महात्मा गांधी, स्पिनोजा, प्लेटो, फ्रिटेंस, हीगल और अरस्तु। ये दोस्तों आदर्शवाद के आपके समर्थक थे, जो कि इन्होंने अपने आदर्शवाद के बारे में अपने अपने थॉट्स, अपने अपने विचार प्रस्तुत किए दोस्तों। इस सभी आदर्शवाद के समर्थक थे। बहुत इंपॉर्टेंट है, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, याद रखिएगा। अब बताइए दोस्तों shiksha ka arth, यानी आदर्शवाद में shiksha ka arth क्या था, आइए जानते हैं। कांट के अनुसार इस जगत में सफलता प्राप्त करने की योग्यता की प्राप्ति ही शिक्षा नहीं है। यानी कि कांट ने कहा कि इस जगत में जो हम सफलता प्राप्त करने की योग्यता की रखते हैं वही केवल शिक्षा नहीं है, बल्कि परंतु मानवता के आदर्श एवं सामाजिक जीवन की तैयारी ही शिक्षा है। उन्होंने कहा कि जो मानव है वो अपने आदर्श और जो अपने आदर्श और जो सामाजिक जीवन की जो तैयारी करता है वही शिक्षा का माध्यम है। यानी शिक्षा के माध्यम से हम केवल सफलता ही प्राप्त करना चाहें तो वो शिक्षा नहीं है दोस्तों। अगर किसी भी चीज़ की हम तैयारी कर रहे हैं और अगर हम उस तैयारी में सफल हो जा रहे हैं तो बस यही हमारे शिक्षा का उद्देश्य नहीं है, बल्कि समाज में हम एक अच्छे नागरिक बन सके, समाज में एक अच्छे, हम हमारी एक अच्छी छवि बन सके कि हाँ एक अच्छे टीचर होते हुए हमारे समाज में एक अच्छी छवि है, व्यवहार के माध्यम से, हमारे व्यक्तित्व के माध्यम से, हमारे नेचर के माध्यम से दोस्तों। क्योंकि केवल अपने लक्ष्य को प्राप्त करना ही शिक्षा का उद्देश्य नहीं है आपके कांट जी के अनुसार दोस्तों। अब बात करें फ्रोबेल की। फ्रोबेल ने क्या कहा? फ्रोबेल के अनुसार शिक्षा मानव जीवन के सतत विकास की प्रक्रिया है। यानी कि फ्रोबेल का ये मानना था कि शिक्षा जो है कि वो विकास में हमेशा सहायक होती है, निरंतर चलती रहती है दोस्तों, हमेशा चलती रहती है, जो कि हमारे विकास में बहुत ही आवश्यक होती है। आप सभी जानते हैं बिना एजुकेशन के हम विकास नहीं कर सकते।
जो कि भौतिक ज्ञान प्रदान करती है। और क्या करते हैं दोस्तों, जो हमें क्या करती है, भौतिक ज्ञान प्रदान करती है और आध्यात्मिक ज्ञान की ओर और आध्यात्मिक ज्ञान की ओर ले जाकर अंत में ईश्वर से एक स्थापित करती है। और अंत में दोस्तों आध्यात्मिक ज्ञान की ओर ले जाती है और हमें ईश्वर से मिलाती है। तो ये चीज़ है, शिक्षा हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, शिक्षा के क्या उद्देश्य होते हैं। दोस्तों शिक्षा के बहुत ही महत्वपूर्ण उद्देश्य है, ये जानते हैं। रश के अनुसार, रश ने क्या कहा, रश के अनुसार शिक्षा का उद्देश्य मानव जाति को इस योग्य बनाना है कि वह अपनी संस्कृति की सहायता से आध्यात्मिक जगत में अधिक से अधिक पूर्णता सहित प्रवेश कर सके तथा आध्यात्मिक जगत की सीमाओं का विस्तार कर सके। यानी राष्ट्र के अनुसार दोस्तों, रश्क के अनुसार यानी शिक्षा का उद्देश्य था कि मानव जाति को इस योग्य बना सके कि वह अपनी संस्कृति की सहायता कर सके, अपनी संस्कृति को बचाए रखे, अपनी संस्कृति महत्वपूर्ण यानी कि उसको यानी मेंटेन रखे दोस्तों, अपनी संस्कृति को हमेशा बचाए रखे, उसी पे अपने अग्रसर चलते रहे, अपनी संस्कृति का कभी अपमान न करें, अपनी संस्कृति को यानी कि पहचाने कि क्या है हमारी संस्कृति, अपनी संस्कृति का त्याग न करें। दोस्तों आज की जैसे आज का ऐसा युग है तो ये मॉडर्न युग हो गया है दोस्तों, थोड़ा सा हम लोग वेस्टर्न संस्कृति को अपना रहे हैं, वेस्टर्न कल्चर को अपना रहे हैं, तो वो चीज़ें दोस्तों हम अपने इंडियन कल्चर को छोड़कर वेस्टर्न कल्चर की तरफ जा रहे हैं, ये गलत है। हमें दोस्तों अपनी संस्कृति जो हमारी भारतीय संस्कृति है उसको नहीं छोड़ना चाहिए। तो हमारी जो एजुकेशन है, हमारी शिक्षा का मेन उद्देश्य यही है कि हम अपनी ही संस्कृति पे चलते रहें, ना कि हम दूसरे की संस्कृति पे चलें। दोस्तों दूसरों को इस प्रकार से हमें अपनी संस्कृति को प्रदर्शित करना चाहिए, इस प्रकार से अपनी संस्कृति को प्रेजेंट करना चाहिए कि लोगों को लगे अरे यार भारतीय संस्कृति इज द गुड, तो दूसरे हमारी कॉपी करें, ना कि हम दूसरों की कॉपी करें दोस्तों। यानी दूसरों को लगे कि हाँ यार वाकई में इंडियन संस्कृति, Indian culture is the best, वाकई में रहना चाहिए। जैसे इंडियन पहनते हैं वेशभूषा है, इंडियन की वेशभूषा है, इंडियन की जो वो है, उसी तरह से हम लोग भी करें, न कि हम वेस्टर्न वेशभूषा को धारण करें दोस्तों। तो वो चीज़ होती होनी चाहिए। तो उस तरह हमें उसमें मेन योगदान हमारा किसका है, शिक्षा का ही है दोस्तों। और आध्यात्मिक जगत से हम उस सीमाओं का भी विस्तार कर सकें। अब बात करते हैं आदर्शवाद और शिक्षा के कुछ अन्य महत्वपूर्ण उद्देश्य निम्नवत थे। इसमें क्या था दोस्तों, आध्यात्मिक विकास करना था। क्या था? आध्यात्मिक यानी ईश्वर की प्राप्ति करना। आध्यात्मिक विकास यानी ईश्वर को किसी भी तरह से हमें ईश्वर को प्राप्त करना था, मोक्ष की प्राप्ति करना यानी आध्यात्मिक विकास करना। आत्मानुभूति की प्राप्ति, किसकी प्राप्ति? आत्मानुभूति की प्राप्ति हो जाए किसी प्रकार से। और सत्यम शिवम सुंदरम का विकास करना, किसका दोस्तों? सत्यम शिवम सुंदरम का विकास करना। सांस्कृतिक संपत्ति की रक्षा करना तथा विकास करना। अपनी जो हमारी संस्कृति रूपी जो हमारी शिक्षा है, संस्कृति रूपी जो हमारी संपत्ति है, उसकी रक्षा करना और मनुष्य को मनुष्य बनाना। और जो हमारा मनुष्य है वो मनुष्य बना रहे, न कि ऐसा कार्य करे कि वो पशु के समान लगे। यही आपके आदर्शवाद और शिक्षा के कुछ अन्य महत्वपूर्ण उद्देश्य थे दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट है <clears throat> दोस्तों, ये आपके यूपी टेट और हिंदी इंडिविजुअल का नया बैच प्रारंभ, आप सभी ज्वाइन कर सकते हैं।
आदर्श एवं मूल्य। दोस्तों आदर्शवाद के अनुसार तीन मूल्य निम्नवत हैं। आदर्शवाद ने तीन मूल्य बताए हैं निम्नवत हैं, जिन्हें ध्यान में रखकर मस्तिष्क सत्य को जानता है। मस्तिष्क किसको जानता है? जो भी सत्य होता है वो हमारा मस्तिष्क जानता है। दोस्तों हमारे मस्तिष्क को सब पता होता है कि क्या हम गलत कार्य कर रहे हैं, क्या हम सही कार्य कर रहे हैं, क्या हम सत्य बोल रहे हैं और क्या असत्य बोल रहे हैं। ये सारी चीज़ें हमारे मस्तिष्क को पता होती है। आप कितना भी गलत कार्य करते रहेंगे, आपका मस्तिष्क तुरंत बता देगा अरे यार गलत कार्य है, तुम कर जरूर रहे हो पर ये गलत कार्य है। तो वो चीज़ है दोस्तों, मस्तिष्क को सब पता होता है और असत्य से दूर रहता है, और मस्तिष्क सत्य को जानता है और असत्य से दूर रहता है। अब आप उसको अपने पास ले जाएं तो बात अलग है। सुंदरता का अनुभव करता है, हमेशा सुंदरता का अनुभव करता है और सुंदरता से दूर रहना चाहता है। अच्छाई की संकल्प करता है और बुराई से क्या करता है, दूर रहता है। ये आदर्श एवं मूल्य है दोस्तों। नेक्स्ट है आपका आदर्शवाद की बात करें तो आदर्शवाद में दोस्तों मूल्य, संकल्प, भावात्मक, मानसिक जो ज्ञात हो दोस्तों, मानसिकता जो हमें ज्ञात हो, जो अनुभव किया जाता है वो क्या होता है, भावात्मक होता है दोस्तों। जिसका हम अनुभव करते हैं वो क्या होता है, भावात्मक होता है। यार हमने जैसे अनुभव किया, यार उसने हमारी मदद की, क्या बात है, बहुत अच्छा व्यक्ति था यार, उसने हमें प्यासे को पानी पिलाया, तो हमने ये क्या किया, अनुभव प्राप्त किया कि हाँ यार वो प्यासे को पानी पिलाता है। और संकल्प, जिसका संकल्प किया जाता हो दोस्तों, यानी कि जिसका हमने कोई कार्य है उसको करने का हमने संकल्प लिया कि इस बार 2023 में वैकेंसी लेनी है, इस बार हमें शिक्षक बनना है, तो ये हमने क्या किया, संकल्प लिया है दोस्तों। तो ये चीज़ है। नेक्स्ट है, और मानसिक जो चीज़ें हमें ज्ञात होती है, मानसिकता को सब कुछ ज्ञात होती है। इस प्रकार सत्यम शिवम सुंदरम मानव जात के आध्यात्मिक आदर्श है। क्या है? सत्यम शिवम सुंदरम मानव जात के क्या है, आदर्श हैं दोस्तों। और शिक्षा का उद्देश्य बालक को इन आदर्शों को प्राप्त करने योग्य बनाना है। यानी शिक्षा का मेन उद्देश्य यही है कि इन आदर्शों को हम पा सकें, इन आदर्शों के योग्य बन सकें और बालक विकास कर सके दोस्तों। तो नेक्स्ट है पाठ्यक्रम। अब आइए आदर्शवाद के पाठ्यक्रम के बारे में जानते हैं कि क्या पाठ्यक्रम था। आदर्शवाद में पाठ्यक्रम के अंतर्गत सूचनाओं को ज्ञान के रूप में, पुस्तकों को यंत्र के रूप में तथा महान विचारों को आदर्शों के रूप में प्रयुक्त किया जाता है। क्या बात है, क्या सुंदर लाइन लिखी है दोस्तों, बहुत ही, यानी कि सारी चीजें आदर्शवाद को एक ही लाइन में इन्होंने समाहित कर दिया कि इन्होंने कहा कि पाठ्यक्रम के अंतर्गत सूचनाओं को ज्ञान के रूप में, सूचनाओं को जो हम सूचनाएं प्राप्त कर रहे हैं वो ज्ञान के रूप में थी, और जो हमें पुस्तकें हैं वो क्या है, एक यंत्र की तरह कार्य कर रही हैं। किसी चीज़ को हमें ज्ञान प्राप्त करना है, किसी चीज़ के बारे में हमें अगर जानना है तुरंत हम पुस्तकों का प्रयोग करें। जैसे यंत्र में दोस्तों देखा जाए मोबाइल से दोस्तों अगर हमें कुछ भी जानना होता है तुरंत गूगल बाबा सर्च करते हैं, गूगल बाबा बताओ कहाँ है कश्मीर में झील, कौन सी झीलें हैं, तुरंत हमने गूगल बाबा सर्च की, तुरंत तुरंत कश्मीर में जो जो झील है तुरंत लिस्ट निकल आएगी, ये झील है, ये झील है, ये झील। तो ये चीज़ है।
तो और यंत्र का काम हमारी क्या करती है, पुस्तक करती है दोस्तों। पहले क्या करती थी, पुस्तकें करती थी, अब भी पुस्तकें करती हैं। कुछ चीजें जो हमें नहीं मिलती उसका ज्ञान हमें पुस्तकों के माध्यम से होता है। और वाह क्या बात है, रूप में तथा महान विचारों का आदर्श के रूप में, और जो विचार थे, जो महान आदर्श वाले लोगों के जो विचार थे दोस्तों, वो किसके आदर्श के रूप में प्रयुक्त किया जाता है कि हाँ ये वाकई में। तो संक्षेप में अगर आदर्शवाद पाठ्यक्रम के अंदर उन सभी विषयों को रखने पर बल देता है जिसमें व्यक्ति सामाजिक, मानसिक, वातावरणीय परिस्थितियों में सामंजस्य स्थापित करते हुए आध्यात्मिक मूल्यों का ज्ञान प्राप्त करे और आत्मभूति कर सके दोस्तों। तो यानी कि आदर्शवाद ने अपने पाठ्यक्रम में वो चीजें रखी जिसमें हर चीज हो दोस्तों, सामाजिक चीजें हों, मानसिक चीजें हों, वातावरणीय चीजें हों, जिससे कि बालक सामंजस्य बना के अच्छा अपना व्यक्तित्व बना सके, अच्छा विकास कर सके। इन सारी बातों को दोस्तों रखा गया आपके आदर्शवाद में। नेक्स्ट बात चलते हैं दोस्तों कि प्लेटो ने शाश्वत मूल्यों की प्राप्ति हेतु तो निम्नवत पाठ्यक्रम प्रस्तावित किया था। प्लेटो ने क्या पाठ्यक्रम प्रस्तावित किया? सत्यम यानी कि बौद्धिक, सत्यम का अर्थात था बौद्धिक यानी कि साहित्य दोस्तों, दर्शन, भाषा, गणित, भूगोल, इतिहास, विज्ञान, ये क्या है आपका सत्यम बौद्धिक कार्य है दोस्तों, जिसमें हमें अपनी ज्यादा से ज्यादा बुद्धि लगानी पड़ती है। शिवम यानी नैतिकता कार्य, नैतिकता यानी आध्यात्मिक ज्ञान, नीति, राजनीति संबंधी ज्ञान, अर्थशास्त्र संबंधी ज्ञान, समाज, ये नैतिकता है, इसमें हम जानते हैं क्या अच्छा है, क्या बुरा है, क्या गलत है, क्या सही है, इन सारी चीजों का ज्ञान हमें आध्यात्मिक राजनीति संबंधी में होता है, अर्थशास्त्र में होता है, समाजशास्त्र में होता है और आध्यात्मिक ज्ञान में होता है। सुंदरम यानी कलात्मक दोस्तों, संगीत का ज्ञान, कला का ज्ञान, निर्माण का ज्ञान, रचना करना, कला संबंधी कौशल, हमें ये सारे ज्ञान दोस्तों हमें किसमें होते हैं, हमें सुंदरम में होते हैं। तो यानी सत्यम शिवम सुंदरम दोस्तों आप जान सकते हैं। सत्यम में हम बौद्धिक कार्य करते हैं, जैसे मैथ, साहित्य, दर्शन, फिलासफी, गणित, भाषा, भूगोल, ये हो गया। शिवम में दोस्तों नैतिकता क्या सही है क्या गलत है, इसके बारे में हमें ज्ञान अर्जित करते हैं, जैसे आध्यात्मिक ज्ञान, नीति, राजनीति संबंधी, अर्थशास्त्र, ये समाजशास्त्र। और कलात्मक में दोस्तों हम संगीत का ज्ञान लेते हैं, काव्य का ज्ञान लेते हैं, रचना का कैसे रचना करती है, कला का और संबंधी कौशल, इन कौशलों को भी हम ज्ञान अर्जित करते हैं। यही दोस्तों पाठ्यक्रम बनाया गया। नेक्स्ट है दोस्तों, ये आपके वीडियो ग्राम विकास अधिकारी का नया बैच प्रारंभ, महाबचत ऑफर। नेक्स्ट दोस्तों, जीएस राज द्वारा प्रस्तावित पाठ्यक्रम का स्वरूप निम्नवत है। जीएस राज ने दोस्तों क्या किया, उन्होंने भी अपना प्रेजेंट किया पाठ्यक्रम। उन्होंने शारीरिक क्रियाएं और दो रूप से पाठ्यक्रम किया, एक आध्यात्मिक क्रियाएं। शारीरिक क्रियाओं के अंतर्गत उन्होंने आध्यात्मिक क्रिया दो, कि भाई एक शारीरिक क्रिया पाठ्यक्रम होना चाहिए, एक आध्यात्मिक होना चाहिए। तो आध्यात्मिक के अंतर्गत उन्होंने क्या किया दोस्तों, मानसिक क्रियाएं। मानसिक क्रियाओं में उन्होंने किसको रखा, साहित्य को रखा, भाषा को रखा, विज्ञान को, गणित को, इतिहास को, भूगोल को। और सौंदर्यात्मक क्रियाओं में उन्होंने किसको रखा? कला को रखा, संगीत को रखा, ललित क्रियाओं को रखा। और नैतिक क्रियाओं में उन्होंने क्या रखा? धार्मिक क्रियाएं रखी, आचार शास्त्र, धर्म शास्त्र, जिससे कि हमें इसमें पता चल सके कि क्या नैतिक है, क्या अनैतिक है, क्या सही है, क्या गलत है। सौंदर्य सौंदर्यात्मक क्रिया में यानी कि कला दोस्तों और संगीत और उसका मानसिक में साहित्य, भाषा विज्ञान कुछ लगभग उसी उन्हीं की तरह था, रूसो की तरह था इनका भी, जी एस रास का भी। नेक्स्ट है दोस्तों शिक्षण विधियां, बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्या शिक्षण विधियां थी। तो आदर्शवादियों का विश्वास है कि यदि हमारे लक्ष्य स्पष्ट हैं और निश्चित हैं तो हमें बालकों को रुचि और योग्यता के अनुसार विधि की खोज सरलता से कर सकते हैं। यानी दोस्तों बालकों की खोज विधि का प्रयोग किया इन्होंने, यानी बालक स्वयं करके सीखे। अगर उसकी रुचि है किसी भी चीज करने में तो वो किसी भी कार्य को खोज सकता है, किसी भी कार्य को सीख सकता है, खोज करता है, उसकी रिसर्च कर सकता है। जैसे हमें अगर साइकिल चलाना सीखना है तो हम साइकिल चलाने के लिए प्रयास करते हैं कि भाई कैसे साइकिल चलाई जाएगी, कैसे ब्रेक लगाया जाता है, कैसे बैलेंस बनाया जाता है। तो उस चीज़ को हम खोजेंगे, उस चीज़ को हम रिसर्च करेंगे और स्वयं करके सीखेंगे, प्रयास करेंगे दोस्तों। यानी वही चीज़ है कि आदर्शवादियों का विकास है। यदि हमारा लक्ष्य स्पष्ट है, हमारा लक्ष्य क्या है, क्लियर है कि हमें ये कार्य करना है और निश्चित है, तो हम बालकों की रुचि और योग्यता के अनुसार विधि को की खोज सरलता से कर सकते हैं, सरलता से कर सकते हैं कि हाँ, कि आखिर बालक को क्या पसंद है, उसका क्या लक्ष्य है, तो उसको सरलता से हम उस लक्ष्य तक पहुंचा सकते हैं। तो ये चीज़ थी, खोज विधि थी रुचि पे। और उन्होंने शिक्षण विधि क्या क्या अपनाई दोस्तों, आइए जानते हैं। सब दोस्तों विचारक थे, उन्होंने अलग अलग शिक्षण विधि अपनाई। जैसे सुकरात जी थे, उन्होंने क्या बताई, प्रश्नोत्तर विधि अपनाई। क्या कहिए, प्रश्नोत्तर विधि से बालक बहुत ही अच्छा सीखता है। जैसे आप पढ़ रहे हैं, हमने तुरंत पूछा कि भाई बताइए आप, बताइए आप आदर्शवाद में दोस्तों यानी कि सुकरात ने कौन सी विधि अपनाई, तो आपने कहा सर प्रश्नोत्तर विधि अपनाई। आपसे पूछा अरस्तु ने कौन सी विधि अपनाई, तो आपने बताया सर आगमन और निगमन विधि अपनाई। तो ये चीज़ है दोस्तों, तो ये विधियां थी। प्लेटो यानी कि संवाद विधि और अरस्तु जी ने आगमन और निगमन विधि आप जानते हैं, अभ्यास विधि, प्रशिक्षण क्रिया विधि पेस्टोलॉजी ने, निर्देशन विधि हर्बर्ट ने दोस्तों, खेल विधि फ्रोबेल और तर्क विधि यानी हंगेल। ये सारे दोस्तों विचारक थे, इन्होंने अपनी अपनी विधि बताई कि जिसके माध्यम से बालक सरलता पूर्वक सीख सकता है, बालक के व्यक्तित्व का विकास हो सकता है, बालक के ज्ञान का विकास होता है। जो आपके अरस्तु जी थे, उन्होंने कहा कि आगमन और निगमन विधि जो है वो उससे बालक का बहुत ही अच्छा यानी कि विकास हो सकता है। आगमन निगमन विधि का आप प्रयोग करिए तो उसकी शिक्षण प्रक्रिया और भी आसान हो सकती है। तो ये चीज़ थी दोस्तों। तो ये सभी ने विचारकों ने अपनी अपनी शिक्षण विधि बताई कि ये शिक्षण विधि बालक के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये शिक्षण विधि बालक के लिए इंपॉर्टेंट है। दोस्तों फ्रोबेल ने बताया कि खेल विधि, खेल विधि के माध्यम से हम बालक को बहुत ही अच्छे ढंग से सिखा सकते हैं, बालक खेल खेल में ही ज्ञान प्राप्त कर सकता है। तो सबने दोस्तों अपनी अलग अलग विधि बताई, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये स्लाइड आप इसको नोट कर लीजिएगा और <clears throat> दोस्तों इसको नोट कर लीजिएगा, ये आपके एग्जाम में पूछी जा सकती है।
आपसे पूछ सकता है कि खेल विधि के विचारक कौन थे, तो खेल विधि के विचारक थे आपके फ्रोबेल थे। निर्देशन विधि के विचारक कौन थे, निर्देशन विधि के आपके हर्बर्ट थे। तर्क विधि के कौन थे, तर्क विधि के हेंगल थे। अभ्यास विधि एवं प्रशिक्षण विधि के कौन थे, वो पेस्टालॉजी थे। आगमन निगमन विधि के कौन थे, ये अरस्तु थे। दोनों एक दूसरे की बहन है, याद रखिएगा। आगमन विधि, निगमन विधि, आगमन जस्ट अपोजिट, आगमन का जस्ट अपोजिट होता है निगमन विधि, याद रखिएगा। संवाद विधि दोस्तों यानी कि प्लेटो। प्रश्नोत्तर विधि आपके कौन थे, ये थे आपके सुकरात जी, याद रखिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये आपके लिए, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आइए दोस्तों नेक्स्ट चलते हैं। विद्यार्थी, आदर्शवादी विद्यार्थियों को केवल शरीर, इंद्रियों तथा मस्तिष्क का बना हुआ अंग मात्र नहीं मानता था। दोस्तों जो हमारे आदर्शवादी थे वो केवल ये नहीं मानते थे कि जो विद्यार्थी है केवल शरीर और इंद्रियों तथा मस्तिष्क का बना हुआ एक शरीर ढांचा है, ऐसा नहीं। उनका मानना था कि वह मनुष्य या आत्मा है, वह शरीरधारी है, परंतु उसका वास्तविक स्वरूप शरीर की सीमाओं को लांघ जाता है। वह अपूर्ण है किंतु वह पूर्णता की ओर अग्रसर, यानी कि वह कुछ भी कर सकता है दोस्तों। वह यानी कि केवल एक शरीर का ढांचा नहीं है, वो अगर चाहे तो कुछ भी कार्य कर सकता है। बालक के लिए कोई भी ऐसा कार्य असंभव नहीं है जिसे वो नहीं कर सकता। और केवल वो एक शरीर का ढांचा ही नहीं है दोस्तों, वो अगर चाहे तो जो नहीं कर सकता ऐसा कोई भी कार्य नहीं है जिसे बालक नहीं कर सकता। बस उसको अपनी बौद्धिक क्षमता को बढ़ाना है, उसको अपनी विचारधाराओं को परिवर्तित करना है दोस्तों, हर एक कार्य बालक कर सकता है। ये था उनका, वो मानना था उनका। नेक्स्ट है, शिक्षार्थी में मुख्यतः निम्नलिखित गुणों का समावेश चाहते थे। जो आदर्शवादी थे वो निम्नलिखित गुण चाहते थे एक विद्यार्थी के अंदर। उच्च संकल्प, उसके अंदर संकल्प करने की भावना हो कि कोई भी संकल्प कर लिया कि हाँ मुझे ये कार्य करना है तो वो करना है, ये था। निर्माण लेने में समर्थ हो, निर्णय लेने में समर्थ हो, कोई भी निर्णय लेने में समर्थ हो कि हाँ मुझे इस बार सुपर टेट निकालना है, मुझे इस बार सी टेट निकालना है, वो निर्णय ले चुका है कि इस बार मुझे इस कार्य को करना है, तो वो पीछे ना हटे कि अरे यार, अरे यार सब सिलेबस देखा, अरे यार बहुत टफ सिलेबस है यार, मुझसे तो सी टेट नहीं होगा, अरे यार मुझसे सुपर टेट नहीं। अगर एक बार आपने निर्णय ले लिया तो आप पीछे नहीं हटने वाले। ये थॉट होनी चाहिए। न्यायप्रिय होना चाहिए, न्यायप्रिय होना चाहिए। गुरु भक्ति, गुरु से दोस्तों कोई भी एक गुरु को आप चयन कर लीजिए, उसकी भक्ति करिए, जैसा गुरु कहे वैसा आप करिए, तो देखिए आपका सिलेक्शन जरूर होगा। और मूल्यों में विश्वास रखने वाला, सच्चरित्र वाला, विनयशीलता, सर्वहितकारी, दोस्तों ये था आपके आदर्शवादियों के शिक्षार्थियों के अंदर वो ये गुण समावेशन चाहते थे, जो विचारधारक थे दोस्तों ये गुण चाहते थे, समर्थक। नेक्स्ट है दोस्तों ये आपके जैसे नेट पेपर का कंप्लीट कोर्स, नया बैच प्रारंभ दोस्तों मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपये।
चलें दोस्तों नेक्स्ट, विद्यालय। दोस्तों विद्यालय कैसा होता आदर्शवादियों के? आदर्शवादियों के अनुसार विद्यालय सामाजिक पुनर्निर्माण के अनुपात साधन थे। सामाजिक मान्यताओं, आदर्शों, मूल्यों आदि का स्पष्ट प्रतिछाया विद्यालय में ही परिलक्षित होती थी। अर्थात जैसा समाज होता था वैसा ही विद्यालय का स्वरूप होता। दोस्तों विद्यालय में ही जैसा यानी समाज होता था वैसा ही विद्यालय का स्वरूप होता था और विद्यालय के माध्यम से ही बालक समाज की सारी चीज़ों को सीखता था, नैतिक अनैतिक चीज़ों को सीखता था, कौन सा कार्य नैतिक है, कौन सा कार्य अनैतिक है, इनके बारे में समाज में क्या अच्छा है क्या बुरा है, इन सारी चीज़ों के समाज के अंदर क्या निहित होता है, इन सारी चीज़ों के बारे में दोस्तों बालक सीखता था। क्योंकि विद्यालय ही एक ऐसा माध्यम था, एक ऐसा केंद्र था जहाँ पर उसके विभिन्न प्रकार के बालक, विभिन्न प्रकार के धर्म के लोग, विभिन्न प्रकार के भाषा बोलने वाले लोग, हर तरह से अलग अलग लोग आते थे, तो वो वहीं से सीखता था दोस्तों। तो ये चीज़ थी विद्यालय। नेक्स्ट है दोस्तों <clears throat> प्रकृति और समाज विद्यालय। ये दोस्तों ये प्रकृति कैसी थी, समाज और विद्यालय, ये तीनों था दोस्तों आपका, यानी कि वैसा ही विद्यालय का स्वरूप होता था। जैसा कि आपकी जैसी प्रकृति होती थी, जैसा विद्यालय उसी प्रकार से, जैसा समाज उसी तरह से विद्यालय दोस्तों ये होता था। नेक्स्ट है <clears throat> दोस्तों आदर्शवादी विचारधारा द्वारा विद्यालय परिवेश से प्राप्त होता था। आदर्शवादी जो विचारधारा थी वो दोस्तों किससे प्राप्त होता था? विद्यालय के ही प्रवेश से प्राप्त होता था। क्या विद्यालय के प्रवेश से हमें सर्वप्रथम ज्ञान की प्राप्ति होती थी। किसकी प्राप्ति होती थी? ज्ञान की प्राप्ति होती थी। हमारा जो चरित्र निर्माण होता था वो हमारे विद्यालय में ही होता था। हमारा जो विचार होते थे, जो हमारे थॉट्स परिवर्तित होते थे, यदि यार ये भी होता है तो वो हमारे विद्यालय में ही होता था। जो हम क्रिया करते थे वो भी हमारा विद्यालय में ही होता। तो ये चीज़ थी दोस्तों आपके आदर्शवादियों की विचारधारा। नेक्स्ट था दोस्तों ये आपके नितिन सर की ई नोट्स दोस्तों प्रेजेंट है, आप सभी ई नोट्स ले सकते हैं। तो दोस्तों आज की क्लास आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा, एक बार वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे दोस्तों इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। तब तक राधे राधे, जय श्री कृष्ण दोस्तों और जय हिंद दोस्तों।